Hello everyone, welcome back to my channel KBS Academy. कैसे हैं आप सब? होप सो अच्छे होंगे। लास्ट वीडियो में हमने Chapter 3 का एक्सरसाइज 3.2 कंप्लीट किया था। आज हम एक्सरसाइज 3.3 करेंगे। So let's start. Question number 1, in which quadrant और an on plane axis do each of the point minus two comma four, three comma minus one, minus one comma zero, one comma two and minus three comma minus five lie. Verify your answer by locating them on the Cartesian plane. ये देखिए, हमें कुछ पॉइंट्स दे रखे हैं, ये हमें बताना है कि कौन से क्वाड्रेंट में है और कौन से और कौन सा जो है वो लाइन पे लाई करता है। ठीक है, तो हमें कार्टेशियन प्लेन पे इसको ड्रॉ करके बनाना है। हम कार्टेशियन प्लेन इस पे बनाते हैं ग्राफ पेपर पे। ठीक है, तो लाइन ड्रॉ कर लीजिए। मैंने लाइन ड्रॉ कर लिया है यहाँ पे। और अब ये हमारी वाई एक्सिस की है और ये है एक्स एक्सिस की, X axis, X axis, X dash, X, Y and ये है हमारा वाई डैश। ठीक है, ये सेंटर पॉइंट 0, यहाँ से स्टार्ट करते हैं, 1 2 3 4 5 6 7 8। ठीक है, और यहाँ भी प्लस का होता है, 1 2 3 4 5 6 7 8, माइनस वन, माइनस टू, माइनस थ्री, माइनस का four, minus five, minus six, minus seven, minus eight. यहाँ इधर minus one, minus two, minus three, minus four, minus five, minus six, minus seven, minus eight. ठीक है, तो हमने ये बना लिया कार्टेशियन प्लेन। अब इसके हम ऊपर पॉइंट्स को बताएंगे कि कौन सा पॉइंट्स कौन से क्वाड्रेंट में है, ठीक है। तो फर्स्ट पॉइंट दिया था हमारा minus two comma four, question में देख सकते हैं आप माइनस टू कॉमा फोर, ठीक है। तो माइनस टू तो ये रहा, सॉरी माइनस टू कहाँ पे है, ये माइनस टू है और फोर पॉजिटिव, यानी कि माइनस टू हमारा पहले वाला जो होता है वो एक्स होता है, मैं यहाँ लिख देती हूँ माइनस टू कॉमा फोर है, तो मैंने यहाँ लिख दिया माइनस टू कॉमा फोर, तो ये एक्स होता है और ये वाई होता है। तो एक्स पे माइनस टू कहाँ है, देखिए एक्स पे माइनस टू ये रहा और फोर कहाँ है, वाई का, वाई का फोर कहाँ है, प्लस का ये रहा, तो माइनस टू और प्लस का फोर यहाँ पे हमारा करेगा, तो यहाँ पे लिख दीजिए माइनस टू कॉमा फोर, ठीक है। और अब हमारा क्या है, और थ्री कॉमा माइनस वन है, तो थ्री देखते हैं थ्री कहाँ पे है, एक्स है, देखिए एक्स और वाई, तो एक्स का थ्री और वाई का माइनस वन यहाँ पे आ गया, तो यहाँ पे लिख देते हैं थ्री कॉमा माइनस वन, ठीक है ये। और फिर हमारा थर्ड पॉइंट क्या है, माइनस वन कॉमा ज़ीरो, तो माइनस वन कहाँ पे है, ये रहा एक्स एक्सिस पे है, एक्स एक्सिस, और ज़ीरो ज़ीरो हमारा ये रहा, तो माइनस वन हमारा कहाँ पे लाई कर रहा है, माइनस वन हमारा जो है वो एक्सिस पे लाई कर रहा है, ठीक है। तो माइनस इन माइनस वन लिख देना ऑन एक्सिस, ठीक है। माइनस वन और ज़ीरो कहाँ पे, ऑन एक्सिस, एक्सिस पे हमारा लाई कर रहा है, ठीक है। और नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं वन कॉमा टू, वन कहाँ पे है, वन तो हमारा एक्स का हो गया, one comma two, one x और टू वाई, तो एक्स का वन देख लेते हैं यहाँ पे है और वाई का टू यहाँ पे है, ये रहा वन एंड टू, तो यहाँ लिख देंगे वन कॉमा टू। और next point minus three comma minus five, तो माइनस का थ्री ये रहा और माइनस का फाइव ये रहा, पहले एक्स में माइनस थ्री, वाई में माइनस फाइव यहाँ पे, तो minus three comma minus five, ठीक है। ये हमारा एक्स एक्सिस पे था one comma zero, minus one comma zero. तो ये हमने इस पे ड्रॉ कर दिया, ये फर्स्ट क्वेश्चन हमारा कंप्लीट हो गया। अब मैं इसको कॉपी में आपको लिखवा देती हूँ। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं minus two comma four in second quadrant, quadrant, ठीक है। सेकेंड क्वाड्रेंट में देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ, यहाँ पे माइनस टू कॉमा फोर, इसको मैंने एक चीज़ नहीं बताई थी, लिख लीजिए, इसको बोलते हैं फर्स्ट क्वाड्रेंट, फर्स्ट क्वाड्रेंट, ये है हमारा सेकंड क्वाड्रेंट, ये है हमारा थर्ड क्वाड्रेंट, क्वाड्रेंट और ये हमारा फोर्थ क्वाड्रेंट। ठीक है, तो हमारा माइनस टू कॉमा फोर किसमें था, सेकंड क्वाड्रेंट में था, और थ्री कॉमा माइनस वन हमारा किसमें है, ये हमारा फोर्थ क्वाड्रेंट में है, और माइनस वन कॉमा ज़ीरो किसमें है, ये एक्सिस पे है, on axis. One comma two किसमें हमारा, one comma two first quadrant में, और माइनस थ्री माइनस फाइव ये थर्ड क्वाड्रेंट में। ठीक है, चलिए ठीक है, और कॉपी में अब मैं लिख देती हूँ। हमारा क्या था, थ्री कॉमा माइनस वन, ये हमारा कौन से क्वाड्रेंट में था, ये हमारा फोर्थ क्वाड्रेंट में था, फोर्थ क्वाड्रेंट। ठीक है, and minus one comma zero on axis, axis के ऊपर था ये। ठीक है, one comma two in first quadrant, one comma two हमारा फर्स्ट क्वाड्रेंट में है, और minus three comma minus five हमारा थर्ड क्वाड्रेंट में है। क्लियर, मैंने आपको ग्राफ पे ही बता दिया और कॉपी में ऐसे लिख भी दिया, समझ में आ गया। Now question number two, question number two है हमारा plot the point x comma y given in the following. Question number two है हमारा plot the point x comma y given in the following table on the plane choosing suitable unit of distance on the axis. तो हमें ये जो है एक्स की और वाई की ये दे रखी है, ये हमें क्या करना है, देखिए ये हमें प्लॉट करना है एक्स और वाई एक्सिस बना के, देन उस पर पॉइंट बताना है कौन सा कहाँ पे है। ठीक है, और सुटेबल डिस्टेंस यानी कि डिस्टेंस लेके बनाना है। मैं आपको ग्राफ पे बना के दिखाती हूँ, चलिए देखिए एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस बना लेते हैं हम। तो ये मैंने लाइन ड्रॉ कर ली वाई एक्सिस की, और अब एक्स एक्सिस की लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। ये हमारा सेंटर पॉइंट, ठीक है, ओ, ये एक्स एक्सिस, ये x dash, Y and Y dash.
वाई डैश, ठीक है। अब इस पे हम जो हमें दे रखा है एक्स और वाई का वो हम पॉइंट करते हैं। तो पहले हम सेम देखिए इन्होंने क्या बोला था, situatable unit of distance, axis पे ना बिल्कुल बराबर यूनिट के डिस्टेंस क्रिएट करने हैं। तो यहाँ से यहाँ तक, देन यहाँ से one two three four five six seven eight, minus one minus two minus three minus four minus five minus six minus seven minus eight. यहाँ पे भी one two three four five six seven eight, minus one minus two minus three minus four minus five minus six minus seven minus eight. ठीक है, हमने कर लिया क्योंकि मैक्सिमम हमारा वाई की जो है वो एट दे रखी थी वैल्यू। तो अब हम करते हैं इसको एक्स और वाई। हमें एक्स क्या दे रखा है पहले, माइनस टू और वाई दे रखा है एट। तो माइनस टू देखिए कहाँ पे है, ये रहा। एक्स की बोला है तो पहले एक्स की माइनस टू और वाई का एट पॉजिटिव वाला ये रहा, तो ये माइनस टू और प्लस का एट ये यहाँ पे है। क्लियर। और अब एक्स की वन और वाई सेवन, एक्स जो है वो वन है माइनस का और वाई सेवन है प्लस का, तो ये रहा माइनस का एक्स और प्लस का वाई। नाउ एक्स ज़ीरो यानी कि यहाँ पे, एंड वाई ही है आपका minus one point two five, तो माइनस वन तो ये रहा, और इधर देखिए ये बीच का है, ये वन पॉइंट फाइव है, तो इन्होंने वन पॉइंट टू फाइव बोला है तो वो यहाँ होगा। ठीक है, थोड़ा इससे आगे यहाँ पे, ठीक है, तो यहाँ होगा, यहाँ पे होगा। मैं आपको इधर बता दूँ, जैसे ये वन इतना, ये टू और एक ये यहाँ पे होगा। ठीक है, यहाँ पे तो ये हमारा होगा। और इन्होंने एक्स की क्या वैल्यू क्या बोल रखी है, ज़ीरो, तो यहाँ से यहाँ तक, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक, तो मैं आपको यहाँ लिख देती हूँ एक्स हमारा ज़ीरो है और वन पॉइंट टू फाइव है माइनस का, ठीक है, यहाँ पे होगा।
नाउ नेक्स्ट क्या है, एक्स की वन है और वाई थ्री है। एक्स हमारे पास क्या है, वन, और वाई क्या है, प्लस का थ्री, तो ये रहा one comma three. Now x three और y minus one, so minus one है हमारा, ये रहा, और एक्स थ्री तो थ्री कॉमा माइनस वन। ठीक है, तो हमने ये इस पर ड्रॉ कर दिया ग्राफ पेपर पे। क्वेश्चन, क्वेश्चन हमारा यही था, एक्स और वाई की जो हमें दे रखी थी वो हमें ग्राफ पेपर पे ड्रॉ करना था, तो हमने बना दिया, एक प्लेन बनाया और उसके ऊपर सारी चीज़ों को, पॉइंट्स को ड्रॉ कर दिया, प्लॉट कर दिया। ठीक है, शो कर दिया आपको। तो अब हमारा क्वेश्चन नंबर टू भी कंप्लीट हो गया है। आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, आपके शेयर से हमें मोटिवेशन मिलता है। और thank you for watching this video.